समय था जब पूरे देश में अंग्रेज़ों के विरुद्ध विद्रोह की ज्वाला भड़क रही थी। अंग्रेज़ धीरे धीरे एक एक करके देश के राज्यों को हड़पते जा रहे थे। अब उनकी दृष्टि झांसी की ओर लगी थी। झांसी के महाराज गंगाधर राव की मृत्यु के पश्चात उन्होंने महाराजा, महाराज के दत्तक पुत्र दामोदर राव को महाराज का उत्तराधिकारी मानने से इनकार इनकार कर दिया। उत्तराधिकारी मतलब वारिस। अंग्रेज़ी फौजों ने झांसी के किले को घेर लिया। महारानी लक्ष्मीबाई ने युद्ध करने का निश्चय कर लिया, मतलब कि इरादा बना लिया कि युद्ध करना ही है। किले के प्रत्येक दरवाजे पर सशक्त सैनिक नियुक्त कर दिए। सशक्त होता है जो हथियार से मतलब कि तेज, मतलब कि काफ़ी अलर्ट जो होते हैं वो वाले सैनिक। उन्नाव दरवाजे पर महारानी ने झलकारी को नियुक्त किया। झलकारी बड़ी होशियारी और दृढ़ता से मोर्चा संभाले हुए शत्रुओं पर गोले बरसाती रही। अंग्रेज़ी फौजों को ऐसे मुकाबले की आशा न थी। किले में घुसने के उनके सभी प्रयत्न असफल रहे। मतलब उन्होंने बहुत कोशिश की किले में घुसने की, लेकिन वो नहीं घुस पाए। अंत में उन्होंने चोरी से किले में घुसने की योजना बनाई। किले के दक्षिणी द्वार के तोपची दुलाजी ठाकुर को उन्होंने रिश्वत देकर अपनी ओर मिला लिया। उनको रिश्वत मतलब पैसा दिया होगा, जो कुछ ऐसी चीज़ दी हुई, उनको लालच देने के बाद अपनी तरफ़ कर लिया। गद्दार दुलाजी ने अंग्रेज़ी फौजों को किले की पुरानी दीवार में बनाए गए रास्ते से अंदर घुसने में सहायता की। झलकारी पूरी तरह सतर्क थी, मतलब कि पूरी तरह से अलर्ट थी। इतनी रात गए वह कुछ सैनिकों के साथ किले के सुरक्षा प्रबंधों की जाँच कर रही थी। एकाएक उसकी दृष्टि अंग्रेज़ सैनिकों पर पड़ी। शीघ्र ही किले में खतरे की घंटी बज उठी। महारानी की सेनाएँ शत्रुओं पर टूट पड़ी और उन्हें किले से बाहर खदेड़ दिया गया। युद्ध पूरे जोश पर था, मगर कुछ ही दिनों में किले की रसद और गोला बारूद समाप्त होने लगा। महारानी ने मंत्रियों मंत्रियों ने उन्हें किले से बाहर किसी सुरक्षित स्थान पर चले जाने की सलाह दी। पहले तो महारानी तैयार हो नहीं हुई, किंतु स्वतंत्रता की ज्योति जलाए रखने के लिए ऐसा करना आवश्यक था। महारानी अपने दत्तक पुत्र को पीठ पर कसे अंग्रेज़ी फौजों को चीरती हुई भांडेरी फाटक से किले से बाहर निकल गई। दत्तक पुत्र होता है बेटा जो गोद लिया हो, उसे हम दत्तक पुत्र बोलते हैं, जो गोद लिया हो।
सदा महारानी के साथ रहने वाली झलकारी आज भी उनके साथ थी। कुछ दूर निकल जाने पर झलकारी को जब यह विश्वास विश्वास हो गया कि महारानी सुरक्षित स्थान पर पहुँच जाएँगी, वह वापस किले की ओर लौट पड़ी। महारानी जैसा वेश धारण कर सफ़ेद घोड़े पर सवार हो वह बिजली की सी तेज़ी से अंग्रेज़ी सेना पर टूट पड़ी।